जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आपके लिए प्राइवेट कंपनी का recruitment notification लेके आ रहा हूँ। मेरा नाम मनदीप कुमार सिंह है और आज मैं आप लोगों के लिए Milton की तरफ से latest recruitment notification लेके आ रहा हूँ, जो कि एक बहुत बड़ी कंपनी है Milton. अभी तक आप Milton के बारे में अगर नहीं जानते हैं तो एक बार गूगल पर ज़रूर सर्च करें, क्योंकि यह एक बहुत बड़ी कंपनी है और इसका एक प्लांट है आंध्र प्रदेश में, उनके तरफ से latest recruitment notification जारी किया गया है। प्लांट का नाम है श्री सिटी प्लांट, जो आंध्र प्रदेश में है। दोस्तों, अगर आपका क्वालिफिकेशन BE B-Tech है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पे आपको twmians family में आपको प्राइवेट कंपनी से लेकर गवर्नमेंट कंपनी का हर एक तरह का latest recruitment notification जारी किया जाता है। और दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, अप्लाई भी कैसे करेंगे एक एक स्टेप बताएंगे किस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं Milton के बारे में। ठीक है, तो किस किस पोस्ट के लिए आया हुआ है, तो जब सबसे पहले बात करें प्रोडक्शन इंजीनियर पोस्ट के लिए आया हुआ है। देखिए, ये सभी कॉमन है, जितने भी पोस्ट बताएंगे सभी आंध्र प्रदेश में है और श्री सिटी प्लांट की तरफ से recruitment notification जारी किया गया है दोस्तों। तो पहला है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, देख सकते हैं श्री सिटी प्लांट जो आंध्र प्रदेश में नंबर ऑफ ओपनिंग चार है। ठीक है, अगर आप इंटरेस्टेड है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में तो नो मोर पर क्लिक कर सकते हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो राइट हैंड साइड में अप्लाई का आपको लिंक दिख रहा होगा। ठीक है दोस्तों, दूसरा पोस्ट है दोस्तों प्रोडक्शन सुपरवाइजर के लिए, ये भी इसका नंबर ऑफ ओपनिंग दो है। तीसरा है मशीन ऑपरेटर के लिए, इसमें नंबर ऑफ ओपनिंग पंद्रह है। दोस्तों सबसे ज़्यादा number of number of opening इसी में है, ठीक है, पंद्रह मशीन ऑपरेटर के लिए। जो मशीन ऑपरेटर है उनके लिए नंबर ऑफ ओपनिंग पंद्रह है। याद रखिए आपका qualification BE B-Tech diploma होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, चौथा बात करेंगे शिफ्ट इंजीनियर मोल्डिंग के लिए, नंबर ऑफ ओपनिंग तीन है। सारा सेम प्लांट है, श्री सिटी प्लांट भी आंध्र प्रदेश में। चौथा पांचवा होता है mould setter, number of opening तीन है। Inspector quality assurance number of opening दो है। Inspector quality assurance number of opening दो है। टेक्नीशियन के लिए नंबर ऑफ ओपनिंग दो है। इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए नंबर ऑफ ओपनिंग दो है और इलेक्ट्रीशियन के लिए नंबर ऑफ ओपनिंग दो है। एग्जीक्यूटिव परचेज के लिए भी नंबर ऑफ ओपनिंग दो है, जो नॉन टेक्निकल पार्ट है। एग्जीक्यूटिव अकाउंटेंट के लिए भी नंबर ऑफ ओपनिंग दो है। असिस्टेंट लॉजिस्टिक के लिए भी नंबर ऑफ ओपनिंग दो है और असिस्टेंट स्टोर के लिए भी नंबर ऑफ ओपनिंग टू है। तो इस तरह आप अगर टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करते हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं और नॉन टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करते हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों एक खास बात है इसमें कि इसमें फ्रेशर लोग नहीं है, अगर आप एक्सपीरियंस है तो ही अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फुल डिटेल में देखते हैं किस किस फील्ड में एक्सपीरियंस मांग रहा है और किस किस फील्ड में एक्सपीरियंस नहीं मांग रहा है। तो जस्ट आपको नो मोर पे क्लिक करना है। ठीक है, तो जैसे आप नो मोर पे क्लिक करते हैं तो इसके बारे में जो भी क्वालिफिकेशन है बता देगा। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, B B-Tech B B-Tech होना चाहिए मैकेनिकल से, Diploma भी होना चाहिए मैकेनिकल से, एक्सपीरियंस आपसे अगर B-Tech है तो दो से चार साल का एक्सपीरियंस मांग रहा है और Diploma है तो चार से पाँच साल का। स्किल में प्रोसेस नॉलेज और मैन मैनेजमेंट का होना चाहिए। Area of experience household, stainless steel, kitchen ware manufacturing industry है, लाइट इंजीनियरिंग इंडस्ट्री है और मशीनिंग प्रोसेस है, ठीक है। ये हो गया प्रोडक्शन में B-Tech और Diploma वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्रोडक्शन सुपरवाइजर के लिए, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। इसमें सिर्फ प्रोडक्शन सुपरवाइजर में सिर्फ आपको Diploma मैकेनिकल वाले स्टूडेंट ही चाहिए, तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। एक बार फुल डिटेल में आप ज़रूर एक बार देख लें जिससे आपको कोई परेशानी ना हो, ठीक है। चौथा हम बात करेंगे, तीसरा बात करेंगे मशीन ऑपरेटर में सबसे ज़्यादा पोस्ट यही है, तो इसी को हम आपको हम अप्लाई करके बताएंगे क्योंकि नंबर ऑफ ओपनिंग इसमें ज़्यादा है। तो आपको क्या करना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, नो मोर पे क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। तो नो मोर पे क्लिक करेंगे, चलिए देख लेते हैं। तो मशीन ऑपरेटर के लिए क्वालिफिकेशन चाहिए आईटीआई और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, मतलब आप नॉन टेक्निकल भी है, ट्वेल्थ पास भी किए हैं तो मशीन ऑपरेटर के लिए आप एलिजिबल है मेरे दोस्तों, ठीक है। एक्सपीरियंस चाहिए जीरो से दो साल, तो बहुत अच्छी बात है, को फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ये तो मुझे पता नहीं था, लेकिन पता चल गया, फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मशीन ऑपरेटर के लिए अगर आप आईटीआई हैं और ट्वेल्थ पास भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं मशीन ऑपरेटर के लिए, ठीक है। तो बहुत अच्छी बात है। तो इसमें नंबर ऑफ ओपनिंग भी पाँच है। एरिया ऑफ एक्सपीरियंस क्या होगा, मशीनिंग का, टर्निंग स्टील स्पैनिंग का, प्रोडक्शन का, कोई भी इंजीनियरिंग या स्टील प्रोडक्ट में, ठीक है। तो ये सब बहुत बढ़िया ये बात है, तो आप जरूर अप्लाई करें कि वो फ्रेशर है, एक्सपीरियंस देख सकते हैं जीरो से दो साल, ठीक है। तो इस तरह आप जिस जिस फील्ड में इंटरेस्ट रखते हैं उस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अप्लाई करने का आपको बताते हैं किस तरह अप्लाई कीजिएगा। तो यहाँ अप्लाई करने का साइन है, अप्लाई लिखा हुआ है, उस पर जस्ट आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको बताएगा कि आप मशीन ऑपरेटर पोस्ट के लिए कर रहे हैं, जो श्री सिटी प्लांट है आंध्र प्रदेश में है, नंबर ऑफ ओपनिंग पंद्रह है। प्रोडक्शन का काम है, जॉब आईडी मशीन ऑपरेटर का है। सबसे पहले आपको नाम, email ID, contact number, year of experience और आपको अपना रिज्यूम अपलोड करना होगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आप सेंड करते हैं। तो चलिए हम करके आपको बताते हैं, ठीक है, स्टेप वाइज बताएंगे। तो सबसे पहले हम अपना नाम फिल कर लेते हैं। दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इसमें आपको अपना जैसे नाम भरना है, तो मैं नाम डाल दिया, अपना नाम डाल दिया, ईमेल डाल दिया, नंबर डाल दिया। तो आपसे इसमें पूछेगा कि आपका एक्सपीरियंस कितना है, तो आप जीरो डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद इस पर आपको क्लिक करके आपको अपना रिज्यूम भी भेजना है, ठीक है। रिज्यूम डाल दीजिए, देन आपको सेंड पे क्लिक करते ही आपका सबमिट हो जाएगा, बस और कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। अगर आप इंटरेस्टेड रखते हैं आ, कोई प्रोडक्शन फील्ड में जाने के लिए, अगर ट्वेल्थ पास भी है, आईटीआई भी है, आ, किस पोस्ट के लिए था, ऑपरेटर के पोस्ट के लिए था, ठीक है। तो आप ज़रूर अप्लाई करें दोस्तों, बहुत अच्छा एक सुनहरा मौका है मशीन ऑपरेटर के लिए। आ, तो धन्यवाद। वीडियो को यहीं तक रखते हैं और प्लीज़ वीडियो को देखने के बाद आप बताएं कि वीडियो कैसा लगा और किस तरह का वीडियो आपको चाहिए, क्योंकि आपका कमेंट ही हमें एक मोटिवेट करता है, हमें और भी बनाने के लिए जोश पैदा करता है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं तक रखते हैं, ज़्यादा लंबा करने में कोई फ़ायदा नहीं है। हम हमेशा आपके इंटरेस्ट और आपके भलाई के लिए सारा वीडियो लाते हैं। धन्यवाद। आपका अपना यूट्यूब चैनल और आपका अपना फैमिली twmians family. धन्यवाद।